हेलो दोस्तों, मैं CA Rahul Agarwal और आज मैं आपसे बात करूंगा कि अगर आपने कोई प्रॉपर्टी बेची है और बायर ने आपका TDS काट लिया लेकिन उस TDS को जमा नहीं कराया, तो अब आप उसका रिफंड कैसे क्लेम करोगे, आप अपनी इनकम टैक्स की रिटर्न कैसे भरोगे और आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए प्रॉपर्टी खरीदते या बेचते टाइम ताकि आपको बाद में प्रॉब्लम नहीं आए। तो दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको प्रोविज़न समझा देता हूं कि प्रोविज़न क्या होता है, रूल क्या है। रूल ये कहता है कि आप कोई भी प्रॉपर्टी जो 50 लाख से ऊपर की जिसकी रजिस्ट्री करवाते हो उस पर एक परसेंट का TDS जो होता है वो बायर डिडक्ट कर लेता है। TDS का मतलब है कि फॉर एग्जांपल 60 लाख रुपए की एक प्रॉपर्टी की रजिस्ट्री करवा रहे हो आप, तो उसका एक परसेंट साठ हजार रुपये जो बायर है वो सेलर को कम देगा और वो साठ हजार रुपये बायर गवर्नमेंट को जमा कराएगा। और जब सेलर अपनी इनकम टैक्स के रिटर्न भरेंगे तो वो साठ हजार का रिफंड क्लेम कर सकते हैं या टैक्स में से एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये होता है TDS का प्रोविजन। अब बायर ने TDS तो काट लिया लेकिन उसको गवर्नमेंट को जमा नहीं कराया, तो अब सेलर क्या करे? सेलर के पैसे तो कम हो गए, सेलर को तो पैसे कम मिले, अब कैसे हम इसका सॉल्यूशन करेंगे? तो दोस्तों मैं बात करता हूँ। दोस्तों मेरे पास एक मेरे क्लाइंट आए, उनका पूछना था कि सर मैंने एक करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी बेची, एक करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी बेची तो बायर ने मेरा एक परसेंट एक लाख रुपए का TDS भी काट लिया। TDS काट के उसने मुझे कहा कि मैं उसको जमा करा दूंगा, लेकिन उन्होंने उस बायर ने उसको जमा नहीं कराया। और जब हम हमारी रिटर्न फाइल करने गए, जब सेलर अपनी इनकम टैक्स की रिटर्न फाइल कर रहे थे, कैपिटल गेन की रिटर्न जो फाइल होती है, उस टाइम पे उन्होंने 26AS जो इनकम टैक्स के फॉर्म्स होते हैं वहां पे उनकी क्रेडिट नहीं दिख रही थी, उनका TDS नहीं दिख रहा था कि बायर ने उसको जमा कराया है। तो अब सेलर बेचारा क्या करे, सेलर उसका रिफंड कैसे क्लेम करेगा और सेलर के पास क्या रेमेडीज है? दोस्तों इसके पीछे सबसे बड़ा रीजन ये है कि हमें थोड़ी सी अवेयरनेस की कमी है। दोस्तों सबसे बेस्ट तरीका तो ये होता है कि जब हम प्रॉपर्टी की डील कर रहे होते हैं तो साथ में हमें किसी हमेशा एक्सपर्ट के साथ में इन्वॉल्व रहना चाहिए ताकि वो आपको हर टाइम सही गाइडेंस दे सके। अगर मैं इस केस की बात करूं तो इस केस में दोस्तों, इस केस में नहीं, जनरली हर केस में दोस्तों क्या होता है कि जब प्रॉपर्टी की डील हो रही होती है और जब TDS काटा जाता है एक परसेंट का, तो साथ के साथ ही सेलर को उसकी रसीद ले लेनी चाहिए, इनकम टैक्स का चालान ले लेना चाहिए कि आपने उस पैसे को जमा करा दिया है। मेरा कहने का मतलब ये है कि जैसे ही आपकी रजिस्ट्री होने वाली है, आपका पेमेंट हो चुका है, तो एक परसेंट पैसा सेलर को तो वैसे भी कम मिला है, तो सेलर को बायर से साथ के साथ ही रसीद ले लेनी चाहिए कि आपने वो पैसा गवर्नमेंट को जमा करवा दिया है, ताकि फ्यूचर में आपको इसका रिफंड क्लेम करने में दिक्कत ना हो, आपका टैक्स आराम से भरा जा सके और आपको कोई दिक्कत ना हो।
दोस्तों, केवल यही नहीं है प्रॉब्लम, प्रॉब्लम और भी है। हो सकता है कि जो बायर है उसको भी एग्जैक्टली नहीं पता हो। कई बार केसेस में क्या होता है कि एजेंट बीच में इन्वॉल्व होते हैं और एजेंट को जब पता चलता है कि दोनों पार्टीज को नॉलेज नहीं है तो वो TDS का पैसा तो काट लेते हैं, लेकिन उसको कई बार जमा नहीं कराते हैं। मेरे इस केस में ये हुआ था। इस केस में ये हुआ कि क्लाइंट के साथ में एजेंट इन्वॉल्व थे, एजेंट ने ना बायर को बताया और ना सेलर को बताया और उस पैसे को बीच में रख लिया। और बाद में जब हम रिटर्न फाइल करने गए तब हमें पता चला और तब हमने उनको चेज किया। अब मैं आगे आपसे बात करूंगा कि दोस्तों चलो ठीक है, ये तो हो गया कि बायर ने TDS काट तो लिया लेकिन उसको government को जमा नहीं कराया, लेकिन अब सेलर क्या कर सकता है, सेलर के पास क्या ऑप्शंस हैं? दोस्तों सबसे पहले तो सेलर को बायर को कांटेक्ट करना चाहिए, उसको पर्सनली समझाना चाहिए कि मेरा TDS जमा कराइए, मुझे रिटर्न में क्लेम करना है। अगर बायर फिर भी नहीं मानता है, वो डेलिबरेटली जमा नहीं कराना है, करा रहा है, तो दोस्तों सेलर को डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि TDS जमा कराने की लायबिलिटी बायर की है, इंटरेस्ट और पेनल्टी बायर पे लगेगी, डिपार्टमेंट वो TDS आपसे नहीं मांगेगा। मेरा कहने का मतलब ये है कि जो भी प्रॉब्लम होने वाली है वो बायर को होने वाली है। हाँ, हमें ये प्रॉब्लम ज़रूर होगी कि हम हमारा TDS का रिफंड क्लेम नहीं कर पाएंगे, लेकिन हम बायर के ऊपर ही वो लायबिलिटी रहेगी। आगे मैं दोस्तों आपसे बात करूंगा कि हमारे पास और क्या ऑप्शन है। अगर बायर नहीं मान रहा है तो आप Income Tax Department में भी अपना कंसर्न रेज कर सकते हैं। Income Tax Department आपके बायर को notice भेजेगा और उनसे TDS का अमाउंट deposit करवाएंगे ताकि आप अपने इनकम टैक्स के रिटर्न फाइल कर सकें। अब आप बोलोगे सर कि जब तक हमारा पोर्टल पे शो ही नहीं होगा TDS तो हम इनकम टैक्स की रिटर्न भरेंगे कैसे? तो दोस्तों आपको लास्ट डेट से तक थोड़ा सा वेट करना चाहिए। जैसे for example thirty first July last date है तो आपको एटलीस्ट बीस जुलाई तक रुकना चाहिए कि अगर आपका बायर TDS deposit कर दे, और अगर आपके बायर फिर भी deposit नहीं कर रहे हैं तो दोस्तों मैं केस टू केस बेसिस पे बताऊंगा, मैं हर केस में नहीं कहूंगा। आपको किसी, आपके जो भी जानकार हैं किसी एक्सपर्ट से पूछना चाहिए कि आपको रिटर्न फाइलिंग के टाइम पे क्या करना है। मेरी सलाह तो ये होगी कि आपको रिटर्न फाइल कर देनी चाहिए, क्योंकि एग्जेम्पशंस भी रिटर्न फाइल करने में काम आती है। अगर आप रिटर्न फाइलिंग में लेट करोगे तो कैपिटल गेन की बहुत बड़े अमाउंट की लाख रुपीस की अगर हम एग्जेम्पशन क्लेम कर रहे हैं तो उसमें दिक्कत आएगी अगर हम लेट फाइल करेंगे तो रिटर्न। तो it's better कि हम रिटर्न तो टाइम से फाइल करें। हम कंप्लेंट कर सकते हैं डिपार्टमेंट में ताकि हम हमारी साइड से क्लियर रहे। और सबसे बेस्ट तरीका है दोस्तों, जब भी आप प्रॉपर्टी की डील कर रहे हो साथ के साथ आप रसीद ले लो कि आपने TDS काटा है और उसको government को जमा करा दिया है, ताकि सेलर को फ्यूचर में दिक्कत नहीं आए। कई बार दोस्तों ये भी केसेस हुए हैं कि हमने TDS तो काटा है लेकिन कई बार गलत PAN नंबर अगर फॉर्म फिल करते हुए अपलोड कर दिया है या फिर किसी गलत तरीके से TDS को काट के फॉर्म गलत तरीके से भर दिया गया है तो उसका करेक्शन भी करवाना पड़ता है। तो करेक्शन की फैसिलिटी भी अवेलेबल होती है, तो आप करेक्शन भी करवा सकते हैं ट्रेसेस के पोर्टल से और इनकम टैक्स के पोर्टल से।
I hope दोस्तों आपको वीडियो समझ में आई होगी। बहुत छोटा सा टॉपिक था, लेकिन दोस्तों को बहुत क्वेश्चन आते हैं आपके इस पे, और आप किसी प्रॉपर्टी की डील में है तो मैं हमेशा से कहता हूं कि किसी एक्सपर्ट को अपने साथ में रखिए शुरू से एंड तक, क्योंकि दोस्तों लाखों करोड़ों रुपए का मामला है और अगर इसमें कोई भी गलती होती है तो बहुत ही हैवी लॉस होता है आपको। और आपके कोई क्वेश्चन है, आप कोई प्रॉपर्टी की डील कर रहे हो, मुझसे कोई सलाह लेना चाहते हो, मुझसे पर्सनली बात करना चाहते हो, तो मैंने मेरे पर्सनल व्हाट्सएप नंबर आपको दिए हुए हैं, आप उस पर व्हाट्सएप करके मुझे कम, मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं। Thank you so much दोस्तों, आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में प्रॉपर्टी की सॉल्यूशन को लेके। Thank you so much, good bye.